गुद मॉर्निंग चिल्रन तुड़े विल डू अबाउट पार्ट्स अफ स्पीच नाव पार्ट्स अफ स्पीच पढ़ने के लिए वी नीड टू नो की सेंटेंस क्या है सेंटेंस वर्ड से बना है और वर्ड जो हम उस सेंटेंस में अलग-अलग वर्ड होते हैं उस वर्ड का क्या पार्ट अफ स्पीच है जैसे वो वर्ड क्या है वो वर्ड नाउन है या प्रोनाउन है या एड्जेक्टिव है या एड्वर्ब है या वर्ब है या है या interjection है सो इससे हमें पता चलेगा कि वो word क्या है सो in short sentence क्या है sentence बना है word से और word का क्या part है ये हमें बताते हैं parts of speech understood आज हम लोग जो सबसे पहले पढ़ने जा रहे हैं that is noun noun क्या होता है noun किसी भी person, place, animal या thing के name को हम noun बोलते हैं छोड़ा सा example हम लेंगे noun common noun भी होता है proper noun भी होता है एक basic difference जो हम पढ़ेंगे वो है proper noun और common noun common noun क्या है common noun है आपका जैसे हो गया girl, boy auntie, uncle country, city rabbit, cat day, month इन सब को हम common noun बोलते हैं लेकिन proper noun जब हम use करते हैं तो proper noun का मतलब हो गया किसी का नाम किसी place का नाम किसी animal का नाम किसी month का नाम या किसी day का नाम तो उसे हम proper noun कहते हैं जैसे girl is a common noun लेकिन rada is a proper noun okay boy is a common noun लेकिन अगर हम boy की जगे सल्मान खान यूज कर दें, तो सल्मान खान is a proper noun, understood children, so like this, there is a difference between common noun and proper noun now, I will give you some example, we will take up the examples of cartoon आप सबको cartoon बहुत पसंद है ना, so चलो, मैंने कुछ examples लिये है, bentan is a good cartoon bentan एक बहुत अच्छा cartoon है तो इसमें noun क्या है bentan, क्यों, क्योंकि एक किसी का नाम है, cartoon क्या है, cartoon is a common noun, क्या है common noun, लेकिन proper noun क्या हो गया, bentan okay, cartoon तो कोई भी हो सकता है, जैसे हमने कहा girl कोई भी हो सकती है, लेकिन राधा तो एक ही होगी न, so cartoon कोई भी हो सकता है, लेकिन हम किसी बात कर रहे हैं, Benten, so Benten is a proper noun, और cartoon क्या है, common noun चोटा भीम चोटा भीम क्या है, चोटा भीम is a noun क्या है, noun, ये भी noun है, चोटा भीम को क्या पसंद है, लड्ण तो लड्णू क्या हो गया, थिंग हो गया तो थिंग का भी noun ही हम हम बोलते हैं थिंग के नेम को then Krishna, Krishna भी किसी का नाम है तो ये नाउन हो गया Krishna को क्या पसंद है? Krishna is माखन तो माखन भी नाउन हो गया लेकिन ये क्या है? किसी चीज का नाम है तो ये थिंग है Mickey Mouse, ये भी नाउन है then I live in Jodhpur Jodhpur क्या है? नाउन है, क्यूँ? क्योंकि ये किसी जगे का नाम है तो हमने इसमें देखा कि नाउन क्या है? नाउन is the name of person किसी भी इंसान का नाम place का नाम animal का नाम या thing का नाम जैसे lion is the thing of jungle lion क्या है? animal का नेम है तो lion is a noun lion is a king of jungle so king भी एक नेम भी हो गया तो इसे हम नाउन बोलेंगे jungle jungle is forest ये भी नेम है तो इसे भी हम नाउन बोलेंगे so we have noun क्या हो गया? noun is the name of person, place, animal thing क्योंकि ना हमें गेंपे है? इसमें हम तो हम गाज़िया तक्षरी क्या है अनन बोले होगी और अधिक भिया है पूह के बूले सहाँ तारस्शा है तो हम प्लोड साथ एंधर डिल्ड़ों ट्रूड परती होगी आपका नाँवाli इस्ट हम आपो पिक एंग मेश कोरूँ भूलीच अजिक बैसे क्या आपा कि एख अर सुछÃस ट्रण से लेकिट पिक यूगा आप आर हुगा allí। इस पिक ट्रण बहुती हम आप कि माणिब आप इस दिसके को दो आज दिलों तो सेरी आफ खेला लाव और हैं जात तो सेरी आफ गोग भी ट Наऀर्म थेफ सब्सक्राइब काया असली पितया कि रखकता है, वार फ् WOW । वाके लग दो खुंषित, प्रिंश्य को रिंगर भीकिंट को browse और के आएर पतर सब्स फिरिक करतेने। सDING क्या केते हesis नाउब अधिकर रोनाव ब Blessed रोनाव क्या होते हैं एला बनाव की फ्रेम हमें भीकिन है अधिकर elegant a Coffee in आए थूुपा दिए कर दो रहलू रह् हाँ भुदा भी सी नविछ लटी आब मैंने हुल मसे नूइला नूइला जिए ल Boss आणा साथ ल स्वार्म यहां पे भी मैंप मैं राघ्मा राग्मा राग्मा की तीया सब se for time जब हम हम सुसी ने को चर से थैं इनके जुट कर से युट पने जो कहा है ओizing सब से इनके जमें नहीं हम खोग नाहे का चर से युट नहीं के जए ऐं, हम को नाूलन न ियुट है तो कर से दें नी, divine, and जी, light, and blood तो हमने इसमा बड़ा नाउं की जगे 100 उटाँ सा प्रोनाउं लीजाए तो नउं की जगे हम accepts करते, दोर इसे मिल का कैसे है, प्रोनाउं, यारूंट इच के वास प्रोनाउं है, तो अप着 प्रोनाउंस तो हम नाउं की जगे जी जगे달, अब नेक्स टाइम में हम उसकी जगे क्या उपने हैं पहctive जांज मात्तों नagen रहां कि एक odpowied GBK एक आप 10 जो दो मत-ब नखावक का नरुंग जा दुए कि एक आतर नान हो सुटू है आप 10 सेंटेस्टेस्टेस्ट रोजि तेन नहीं कि राणतों, नाली कि जगे ne जो सुटू कि थाक, सुटू है मैं आपकी मांदार हुआ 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 है मैं आपकी मांदार हुआ है मैं आपकी मांदार हुआ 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 है मैं आपकी मांदार हुआ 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 है मैं आपकी मांदार हुआ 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 है आपकी मांदार हुआ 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 है आपकी मांदार हुआ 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 है आपकी मांदार हुआ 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 हु So, verb क्या है? Verb is nothing but an action. ये क्या है? Dance करना, read करना, eat करना, play करना, walk करना, ये सब कुछ verb है. Understood? तो चलो हम एक cartoon character लेते हैं, उसी से example लेते हैं. औगी, eats junk food. औगी क्या खाता है? औगी junk food खाता है. तो खाना, ये जो eat है, eat क्या है? Verb है, ये कुछ काम कर रहा है, खाने का काम करता है. औगी कौन है? cockroach है. औगी एन cockroaches आपने देखा है न? So, औगी is a cockroach. अब आपको समझ में आया, verb क्या होता है? Verb होता है, action, काम. और pronoun क्या है? जो हम noun की जगे. जैसे छोटा बीम की जगे हमने ही लिख दिया, तो ये हो गया आपका pronoun. और noun क्या है? noun, आपका person, place, animal और thing के name को हम बोलते हैं, noun. ओके चिल्ड़न, अब आपको ये कभी ने करें.